आप में से बहुत सारे लोगों के कमेंट्स आ रहे थे मेरे पास कि ma'am please black head and white head को निकालने के लिए कोई सॉल्यूशन बताइए, क्योंकि black head and white head का होना एक आम समस्या है। ये किसी को भी हो सकती है, किसी भी एज के व्यक्ति को हो सकती है, कोई लेडीज़ है, जेंट्स है, किसी को भी ये प्रॉब्लम हो सकती है और स्पेशली गर्मी के टाइम में बहुत ज़्यादा आते हैं। तो आज मैं आपके साथ एक आसान सा तरीका बताऊंगी black head and white head को अपनी नोज़ और जो लिप्स के नीचे वाला एरिया होता है वहाँ से निकालने के लिए। इसके लिए आपको क्या करना है, आपको लेनी है चारकोल नोज स्ट्रिप्स। कहाँ मिलेंगी ये? ये आपको अमेज़न पे भी मिल जाएंगी या फिर फ्लिपकार्ट पे मिल जाएंगी, किसी भी ऑनलाइन वेबसाइट पे आपको ये ईजिली मिल जाएंगी। ये नोज स्ट्रिप आप किसी भी ब्रांड का ले सकते हैं। हिप हॉप मेरा फेवरेट ब्रांड है तो मैंने उसी का ख़रीदा है, आप चाहें तो किसी का भी ले सकते हैं। या फिर आप लोकल जो मार्केट है आपका, वहाँ पे कॉस्मेटिक की शॉप होगी, उस पर आपको शायद एक स्ट्रिप थर्टी रुपीज़ का मिल जाएगा। इसके पीछे लिखा भी होता है कि इसको किस तरीके से आपको यूज़ करना है। वीडियो को आप पूरा देखिएगा क्योंकि इस वीडियो में आपको मैं बताने वाली हूँ कि इसको किस तरीके से आपको लगाना है, जिससे कि आपसे कोई भी गलती ना हो और आप सही तरीके से अच्छे तरीके से समझ पाएँ। ठीक है। अच्छा, अगर आप ब्लैक हेड और व्हाइट हेड्स को निकालने के लिए स्ट्रिप्स वाला तरीका अपना रहे हैं ना, तो मैं पहले ही बता देती हूँ इसका कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है। किसी भी एज के व्यक्ति से यूज़ कर सकते हैं, जेंट्स लेडीज़ कोई भी यूज़ कर सकता है। तो मैंने यहाँ पर छः जो नोज स्ट्रिप है उसका पूरा पैकेट मंगा लिया था, क्योंकि इनकी जो लाइफ होती है वो चौबीस महीने यानी कि दो साल होती है, ये ख़राब नहीं होते हैं। तो मैंने एक ही बार में छः वाला जो पैकेट है वो मंगवा लिया, क्योंकि मुझे जनरली आते भी नहीं है black head and white head, और आज भी मुझे white head and black head नहीं है। तो मैं मेरे फादर के ऊपर आपको ये एक्सपेरिमेंट करके दिखाने वाली हूँ कि किस तरीके से black head and white head निकलेंगे, क्योंकि मेरी वीडियो जो है मोस्टली ऑनेस्टी के लिए ही मानी जाती हैं। तो मैं लाइव आपको करके दिखाती हूँ वीडियोस में कि किस तरीके से हमने ये प्रॉब्लम को सॉल्व किया है। तो यहाँ पर आप नाक में देख पा रहे होंगे छोटे छोटे से जो है ना Whiteheads, आपको Whiteheads तो नहीं शो हो रहे हैं, लेकिन हाँ blackheads आपको ज़रूर दिख रहे होंगे जितना भी कैमरे में दिख पा रहा है। तो आपको क्या करना है, सबसे पहले इस तरीके से स्ट्रिप को हटा देना है। ठीक है। तो आप देख रहे होंगे एक साइड थोड़ा पॉइंटेड है और दूसरी साइड गड्ढा बना हुआ है, तो जो पॉइंटेड है उसे हमें नीचे की तरफ रखना है। और यहाँ पर पॉलीथिन लगी हुई थी, उस पॉलीथिन को भी हमने निकाल दिया है। अब ये डायरेक्टली नोज़ पर स्टिक नहीं होता है, तो सबसे पहले आपको क्या करना है, इसको गीला करना है। आपको नोज़ पे मैंने थोड़ा सा पानी लगा दिया है, तो इससे ये आसानी से चिपक जाएगा। तो आप भी कोई भी नॉर्मल जो पानी है आप उसको नोज़ पे लगा दें और उसके बाद स्टिक को उसके ऊपर प्लेस कर दें। ठीक है। तो आप इस तरीके से देख लेना, इसकी डायरेक्शन उल्टी नहीं होनी चाहिए और इसको अच्छे से आप चिपकाने की कोशिश करेंगे। लेकिन ये अगर सेट हो जाता है तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन अगर सेट नहीं हो पाता है तो फिर हम इसे फिर दोबारा से गीला करेंगे, क्योंकि गीला करने से ही ये अच्छे से सेट हो पाता है। तो मैंने फिर दोबारा से थोड़ा सा पानी लेकर इसको अच्छे से स्टिक किया है ताकि ये अच्छे से रिजल्ट मिल पाए हमें और जो blackheads हैं वो निकल पाए।
अच्छा, अब एक बात और बता देती हूँ कि इसे आपको कितनी देर के लिए लगा कर रखना है। आपको इसे अपने नोज़ पर तब तक रखना है जब तक ये कम्प्लीटली ड्राई नहीं हो जाता है। अगर पंद्रह मिनट बीस मिनट में ड्राई होता है तो उसके बाद ही आप इसे निकालिएगा। निकालने में ये बिल्कुल भी पेनफुल नहीं लगता है, लेकिन हाँ थोड़े थोड़े जो चारकोल के टुकड़े हैं ना वो नाक पर रह जाते हैं, तो उसे आप रुमाल की मदद से साफ़ कर लेना। अब आपको क्या करना है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको मॉइस्चराइज़र लगाना है, ठीक है, जिससे कि स्किन जो है बिल्कुल भी ड्राई ना रहे। तो मैं हिमालय का मॉइस्चराइज़र यूज़ करती हूँ, तो मैं वही अपने पापा के नोज़ पर लगा दूंगी। तो अब मैं आपको रिजल्ट दिखाती हूँ। दरअसल मेरे फादर को ना Whiteheads तो नहीं थे, लेकिन हाँ उनके Blackheads थे और वो बहुत ही डीपली नोज़ के अंदर धंसे हुए थे। तो मैंने बहुत जूम करके आपको दिखाने की कोशिश की है, शायद आप देख पा रहे होंगे। ये जो ब्लैक ब्लैक से खड़े हैं ना, यही जो है Blackheads है जो कि नोज़ के अंदर थे और यही बाद में जाकर बहुत ही ज़्यादा गंदे लगते हैं, नोज़ देखने में बहुत गंदी लगती है और पिंपल्स निकलने लगते हैं, मवाद भरने लगता है। तो इनको अगर टाइम पर निकाल लिया जाए तो बहुत ही अच्छा रहता है। तो जितने भी Blackheads मेरे फादर की नोज़ में थे ना वो सारे निकल चुके हैं, थोड़े बहुत Whiteheads भी उनको थे तो वो भी निकल गए हैं। तो फ्रेंड्स, वीडियो को लाइक एंड शेयर बिल्कुल ज़रूर ज़रूर करना और ऐसे ही वीडियोस अगर आप देखना पसंद करते हैं ना तो मेरे चैनल को Subscribe कर लेना। Subscribe करने के बाद पास में जो बेल आइकन है उससे भी ऑल पे सेट कर लेना ताकि आपको आगे आने वाले वीडियोस मिलते रहें।